इस हफ्ते रविवार को आने वाले इंडियन आइडल के एपिसोड में धमाल होने वाला है इस हफ्ते सैट पर बपीदा आने वाले हैं बपीदा इंडस्ट्री में अपनी गोल्डन जुबली पूरी होने पर आने वाले हैं अब जब बपीदा सैट पर पहुंचेंगे तो सैट पर उनके गानों की धूम मचने वाली है बपीदा को इंडस्ट्री में 50 साल पूरे हो चुके हैं इन 50 सालों में बपीदा ने इंडस्ट्री को ये बताया कि डिस्कॉर पॉप क्या होता है बपिदा ने ही बॉलिवुड को इस चीज से रूबरू करवाया हाल ही में शो ने एक वीडियो शेयर किया था जिसमें इंडियन आइडल के जज विशार ददलानी वो शो की खुस्त आदित नारायन हाथ पकड़ क बपिदा को स्टेज पर लाते हुए दिख रहे थे सभी ने बपिदा का खड़े होकर वेलकम किया था आदित बपिदा से पूछते हैं कि बपीदा पचास सालों का यह सफर कैसा रहा इस पर बपिदा कहते हैं कि मैं यहां सिर्फ इंडियन आइडल के लिए आया हूँ और य बपिदा के गाना सुनका सैट पर मौजूद सभी लोग खुशी से जूम उठे शो ने एक और वीडियो शेयर किया है जो एपिसोड की एंडिंग का नज़र आ रहा है इस वीडियो में शो के सभी कंटस्टेंट बपी लहरी के फेमस गाने गाते हुई नज़र आ रहे हैं कंटस्टेंट के साथ शो के जज हिमेश्री शम्या विशाद अदलानी और नीहा ककड भी कंटस्टेंट का साथ दे रहे हैं सभी के साथ बपी दा भी गाना गा रहे हैं शो का एक खास एपसोड म्यूजिक इंडुस्ट्री में बपी दा के 50 साल पूरे होने पर उन्हें ट्रिब्यूट देने के लिए रखा गया है इस एपसोड में सभी कंटिस्टंट बपी दा के गाने गाते हुए नजर आ रही है सरी हिंडुस्तारी का गाना भी बपी दा को बहुत पसंद आया बपी दा ने इस गाने से जुड़ी बातें भी सेट पर शेयर की शो ने जो वीडियो शेयर किया है उस वीडियो में कंटिस्टेंट जजस बपी लहरी के गाने मुझे जरूरत तेरे जैसे यार की ओलाल दुपटे वाली तेरा नाम तो बता चाहेंगे थोड़ा प्यार थोड़ा प्यार चाहेंगे इस रात में जो मज़ा है ये मज़ा कुछ नया नया है कभी अलविदाना कहना गाते हुए नजर आ रहे हैं ये शो अब तक का सबसे यादगार एपिसोड होने वाला है क्योंकि इस एपिसोड में इंडुस्ट्री को डिस्को और पॉप से दूबुरू कराने वाले बपी लाहरी सेट पर आने वाले हैं सेट पर पपी यर। स हूँ कर दो Αफ आने तक को औरीक हैं से ऑने हो रहे हैं से इजर यादीäre टेजर साम में प्र एक 1